Hello students, welcome back to tips. मैं हूं सरबजीत सिंह। आज हम करेंगे modern rules of accounting. Books में रिकॉर्डिंग करने के लिए जर्नल एंट्री पोस्ट की जाती है और जर्नल एंट्री को कैसे रिकॉर्ड करना है उसके लिए हमें एक स्टैंडर्ड इंस्ट्रक्शन दी गई है। पहले वो instruction golden rules of accounting होते थे, कुछ समय पहले ही एक नए रूल आए हैं modern rules of accounting. हमारे पास अब जर्नल एंट्री करने के लिए two types of rules available हैं। आपको जो भी दोनों में पसंद आए, जो भी इजी लगे, आप उसको चूज कर सकते हो। ठीक है, जर्नल एंट्री दोनों से ही सेम बनेगी, कोई डिफरेंस नहीं आएगा। आपको जो अच्छे लगे, जो इजी अंडरस्टैंडेबल हो, आप वो चूज करो, क्योंकि हर एक स्टूडेंट का अपना स्टाइल होता है। जो हमारे पास गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग होते थे उसे हम कहते हैं ट्रेडिशनल रूल्स ऑफ अकाउंटिंग। अब मॉडर्न रूल्स ऑफ अकाउंटिंग को मॉडर्न रूल्स ही कहते हैं, या फिर मॉडर्न अप्रोच टू अकाउंटिंग भी कह सकते हैं। अब ट्रेडिशनल रूल्स में हमारे पास तीन रूल थे जिसका हम ऑलरेडी टॉपिक क्लियर कर चुके हैं लास्ट वीडियो में। ठीक है, उसमें तीनों के तीन अकाउंट बहुत ही अच्छे तरह से, तरीके से समझाए गए हैं। आप प्लीज़ चेक कर लीजिएगा, मैं आई बटन में उस वीडियो का लिंक दे रहा हूं और कमेंट में भी पिन कर दूंगा। आप उसका वीडियो अच्छे तरीके से देखिए और अंडरस्टैंड कीजिए। हमने बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश की है उसमें। अगर आपको कोई भी डाउट लगता है तो आप कमेंट करके उसमें पूछ भी सकते हैं। ठीक है, मॉडर्न रूल्स ऑफ अकाउंटिंग में हमें पांच रूल मिलते हैं। पहला है कैपिटल, दूसरा है एसेट्स, तीसरा है लाइबिलिटी, चौथा है एक्सपेंसेस एंड पांचवा है इनकम। मीन्स जो हमारे टर्मिनोलॉजी में हमने इन सभी का मीनिंग ऑलरेडी पहले ही पढ़ रखा है। अगर आपने नहीं अभी तक भी पढ़ा तो मैं आपको टर्मिनोलॉजी की वीडियो का लिंक भी आई बटन में दे दूंगा, आप उसको भी चेक कर लीजिएगा। ठीक है, इसमें सिंपल सिंपल टर्म से ही रूल बना दिए हैं, वो पांच टर्म निकाली हैं और वो पांच टर्म से ही आपकी सारी अकाउंटिंग कवर हो जाएगी। जबकि जो ट्रेडिशनल अकाउंट थे उसमें अलग से टाइप्स ऑफ अकाउंट बनाए गए थे, जैसे उसमें रियल अकाउंट एक बनाया गया था, पर्सनल अकाउंट और नॉमिनल अकाउंट, वो अलग से बनाए गए थे। वो उसके अंदर क्या-क्या आएगा वो आपको समझाया गया था। इसमें टाइप्स ऑफ अकाउंट ही डिफरेंट कर दिए, जो एक्चुअल जो टर्मिनोलॉजी है अकाउंटिंग की उसी टर्मिनोलॉजी को यूज करके मॉडर्न रूल फॉर्म किए गए हैं। जैसे हमारे पास रूल्स है, पहला कैपिटल, उसमें हम देखेंगे कि कैपिटल रूल जो एप्लीकेबल होता है वो किस चीज़ पे होता है। जैसे तो नाम से ही ये क्लियर होता है कि capital rule all types of capital transaction पर इम्प्लीमेंट होगा, अप्लाई होगा। मीन्स अगर कोई बिजनेस में कैश आ रहा है ऑनर की तरफ से तो भी वो उसमें कैपिटल रूल ठीक है, इंप्लीमेंट हो जाएगा। अगर ऑनर कैश निकाल रहा है, मीन्स ड्राइंग कर रहा है, तो भी कैपिटल रूल अप्लाई होगा। ये नाम से क्लियर हो रहा है, अगर ऑनर कोई ट्रांजैक्शन करेगा तो आप कैपिटल रूल लगा दोगे, ठीक है। जब अब कैपिटल रूल कहता क्या है, डेबिट किसको करना है और क्रेडिट किसको करना है, ये क्या कहता है, डेबिट करेंगे अगर डिक्रीज होता है कैपिटल में, अगर कैपिटल में डिक्रीज होता है तो उसे हम करेंगे डेबिट, क्रेडिट करेंगे अगर कैपिटल में इंक्रीज होता है। अगर इंक्रीज होता है तो हम कैपिटल को क्रेडिट करेंगे, ठीक है। जैसे ऑनर हमारे पास बिजनेस में पैसे लगा रहा है तो अब क्या हो रहा है, कैपिटल में इंक्रीज आ रहा है। कैपिटल हम इशू करते हैं ना, जब ऑनर बिजनेस में कैश लगाता है तो कैपिटल में इंक्रीज आया तो क्या करेंगे उसको, क्रेडिट। अगर ऑनर बिजनेस कैश से पर्सनल अमाउंट कुछ विड्रॉ कर रहा है तो वो क्या होगा, ऑनर कैपिटल निकाल रहा है, डिक्रीज हो रही है कैपिटल, तो जब डिक्रीज होगा तो तब क्या करेंगे, डेबिट, ठीक है। नेक्स्ट रूल है हमारा एसेट्स। एसेट्स भी नेम से क्लियर होता है, जो भी एसेट्स के साथ ट्रांजैक्शन होगी बिजनेस में, कोई भी एसेट से रिलेटेड ट्रांजैक्शन होती है कभी भी, तो उस पर assets rule एप्लीकेबल होगा, ठीक है। अब assets rule क्या कहता है, डेबिट करेंगे जब एसेट्स में इंक्रीज आएगा, क्रेडिट करेंगे जब एसेट्स में डिक्रीज आएगा, ठीक है। अगर हम बिजनेस के पास एसेट आ रहा है मींस इंक्रीज हो रहा है तो उसे हम डेबिट करेंगे। अगर बिजनेस से एसेट जा रहा है मींस डिक्रीज हो रहा है एसेट्स में, एसेट की वैल्यू में, तो उसे हम क्रेडिट करेंगे। थर्ड रूल है हमारे पास लाइबिलिटीज। liabilities rule applicable होगा ऑल टाइप्स ऑफ लाइबिलिटीज पर, ठीक है। अगर कोई किसी भी प्रकार की लाइबिलिटी बिजनेस पे क्रिएट होती है तो उस पर सब रूल लगेगा लाइबिलिटीज, ठीक है। जो नाम से ही क्लियर होता है। अगर आपको लाइबिलिटीज का मीनिंग नहीं क्लियर तो मैं पहले ही बेसिक टर्मिनोलॉजी का आई बटन में लिंक दे चुका हूं, आप वीडियो को चेक कर लीजिएगा, लाइबिलिटी का मीनिंग भी आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब रूल क्या कहता है लाइबिलिटी का, डेबिट कब करेंगे जब लाइबिलिटीज में वैल्यू में डिक्रीज आएगा, क्रेडिट करेंगे जब इंक्रीज आएगा। लाइबिलिटी उसे बोलते हैं जिस जो पेमेंट बिजनेस ने फ्यूचर में करनी है उस वो बिजनेस की क्या होती है, लाइबिलिटी होती है, ठीक है। अगर तो लाइबिलिटीज में इंक्रीज आता है तो हम क्रेडिट करेंगे, मीन्स जो अगर हमने बैंक लोन लिया बिजनेस ने सपोज, तो वो फ्यूचर में पे करना है। अगर तो बैंक लोन पहले था पाँच हज़ार, अब बैंक लोन और ले लिया दस हज़ार का, तो बैंक लोन में इंक्रीज आ गया ना, पाँच हज़ार से दस हज़ार ऊपर गया तो कितना इंक्रीज आ गया दस हज़ार का, तो इंक्रीज को क्या करेंगे, क्रेडिट। अब बैंक लोन अकाउंट को क्या कर देंगे, क्रेडिट। अगर हम रीपे करते हैं वो उसी बैंक लोन को पंद्रह हज़ार का पंद्रह हज़ार ही हमने रीपे कर दिया तो लाइबिलिटी हमारी कम होगी, डिक्रीज हो गया हमारा, जीरो होगी हमारी लाइबिलिटी। तो डिक्रीज जब आएगा लाइबिलिटी में तो क्या करेंगे हम, लाइबिलिटीज को डेबिट कर देंगे।
फोर्थ रूल है हमारे पास एक्सपेंसेस। एक्सपेंसेस रूल सभी टाइप्स ऑफ एक्सपेंसेस और लॉसेस पे इंप्लीमेंट होगा। कोई भी खर्चा करता है बिजनेस तो उस पर रूल कौन सा इंप्लीमेंट होगा? एक्सपेंसेस। अब एक्सपेंसेस रूल हमें क्या कहता है? डेबिट करना है जब इंक्रीज आए एक्सपेंसेस में, क्रेडिट करना है एक्सपेंस को जब इन एक्सपेंसेस में डिक्रीज आए। किसी भी खर्चे में कोई डिक्रीज आता तो हम उसे क्या करेंगे? क्रेडिट। अगर इंक्रीज आता तो उसे क्या करेंगे? डेबिट। लास्ट रूल है हमारे पास इनकम। इनकम रूल भी नेम से क्लियर होता है कि सब जो इम्प्लीमेंट होगा सभी टाइप्स ऑफ incomes और प्रॉफिट और गेन्स पर। कोई भी हमें प्रॉफिट गेन कुछ भी होता है, कोई भी इनकम अर्न करता है बिजनेस, उस पर रूल लगता है इनकम रूल। अब इनकम रूल क्या कहता है? डेबिट करना है डिक्रीज इन इनकम। अगर इनकम में डिक्रीज आता है तो उसको डेबिट करेंगे, इंक्रीज आता है तो उसको हम क्रेडिट करेंगे। अब रूल तो हमने समझ लिए हैं पांचों के पांचों भी क्या कहते हैं और कैसे इनको इम्प्लीमेंट करना है और इसको कैसे इजीली रिमेंबर करना है, मैं वो भी आपको बता देता हूँ। आप इसमें थ्री टू की रेशो में इसको इजीली अंडरस्टैंड और रिमेंबर कर सकते हो। जैसे कैपिटल, लाइबिलिटी और इनकम, कैपिटल, लाइबिलिटी और इनकम आर सेम, ठीक है, वो सभी के सभी का रूल सेम है तीनों का। आप इन तीनों को एक साथ कर लो। कैपिटल में भी डेबिट तब होगा जब डिक्रीज होगा, लाइबिलिटी में भी डेबिट तब होगा जब डिक्रीज होगा, और इनकम में भी डेबिट तभी होता है जब डिक्रीज होता है, और एज ऑपोजिट क्रेडिट तभी होता है जब इंक्रीज होता है, तीनों में ही, ठीक है। ये थ्री टू की रेशो रख लो आप, कैपिटल, लाइबिलिटी एंड इनकम, और दूसरा रूल बन जाएगा एसेट्स एंड एक्सपेंसेस, क्योंकि उसमें भी सेम है, डेबिट तब होगा जब इंक्रीज होता है और क्रेडिट तब होगा जब डिक्रीज होता है। आपके पास पांच रूल के अलावा अब आपके पास ओनली टू रूल बच जाएंगे इन शॉर्ट। अब हम देखते हैं कि जब पांचों के पांचों रूल एग्जाम्पल से अंडरस्टैंड करेंगे कि how to apply this rules on any transaction, किसी भी ट्रांजैक्शन पर इन्हें कैसे अप्लाई करना है इस चीज़ को हम देखेंगे। मेन क्वेश्चन तो आपके दिमाग में यही आता होगा, ठीक है। जैसे हमने लास्ट वीडियो में गोल्डन रूल की एप्लीकेशन भी आपको सिखाई थी कि कैसे आप किसी भी ट्रांजैक्शन में सिक्स स्टेप के प्रोसेस में हमने समझाया था कि आप किसी भी ट्रांजैक्शन पे वो सिक्स स्टेप का प्रोसेस फॉलो करो, आप उसमें से जर्नल एंट्री ट्रांजैक्शन की रिकॉर्ड कर पाओगे।
एग्जाम्पल नंबर वन है हमारे पास, started business with cash rupees five lakh. अब पाँच लाख की से ऑनर ने बिजनेस स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। अब ट्रांजैक्शन को स्कैन करना है, पहला स्टेप हमारा यही है, scan and select the affected account from the transaction. Transaction से जो भी अकाउंट इफेक्ट कर हो रहा है उसको हमने स्कैन करना है और सिलेक्ट करना है। इसमें दो अकाउंट हो रहे हैं इफेक्ट, एक तो कैश हमारे पास आ रहा है और एक बिजनेस स्टार्ट कर रहा है ऑनर, तो ऑनर को हम क्या करेंगे, कैपिटल इशू करेंगे। टू रूल्स इसमें इम्प्लीमेंट होंगे, टू रूल इन्वॉल्व होंगे, एक तो कैपिटल एंड दूसरा एसेट्स, ठीक है। अब हम अकाउंट देख लेंगे कौन कौन से। सेकंड स्टेप में हम क्या देखते हैं, what type of the account these are. Owner business start कर रहा है तो क्या जब भी ऑनर बिजनेस में पैसा लगाता है उसे हम क्या कहते हैं, कैपिटल, ठीक है। अब ऑनर बिजनेस स्टार्ट कर रहा है तो ये आ गया कैपिटल और कैश आ रहा है हमारे पास, वो आ गया एसेट्स। थर्ड स्टेप में देखेंगे कि कौन सा रूल इम्प्लीमेंट होगा इन दोनों टाइप्स ऑफ अकाउंट्स पे। कैपिटल पर कैपिटल रूल अप्लाई होगा, एसेट्स पर assets rule अप्लाई होगा। अब देखते हैं फोर्थ स्टेप में what will be the effect of this transaction on these accounts, means capital और कैश पे क्या असर पड़ रहा है इस ट्रांजैक्शन का। अब जो ऑनर है कैपिटल बिजनेस को पे कर रहा है, पे टू बिजनेस, और बिजनेस कैश रिसीव कर रहा है। फिफ्थ स्टेप में अब चेक करेंगे which condition of modern rule is applied on these account. अब दोनों अकाउंट्स पे कौन-कौन सी कंडीशन अप्लाई होगी वो चेक करते हैं। अब कैपिटल रूल में ऑनर को हम कैपिटल, ऑनर बिजनेस को पैसे दे रहे हैं, हम उसको कैपिटल इशू कर रहे हैं, मींस कैपिटल क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। वैसे ही कैश हमारे पास आ रहा है तो कैश भी क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। अब सिक्स स्टेप में हमारे पास निकल जाएगा डेबिट किसको करना है, क्रेडिट किसको करना है। अब मॉडर्न रूल के अकॉर्डिंग कैपिटल में जब भी इंक्रीज आता है तो उसे हम क्रेडिट करते हैं, और एसेट्स में एसेट रूल के अकॉर्डिंग जब भी इंक्रीज आता है तो उसे हम डेबिट करते हैं। अब इन सिक्स स्टेप के प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद हमारे पास एक क्रेडिटेड अकाउंट, एक डेबिटेड अकाउंट अवेलेबल है। क्रेडिट करेंगे हम कैपिटल को और डेबिट करेंगे कैश को, ठीक है। अब इसको स्टैंडर्डाइज जर्नल फॉर्मेट में, जर्नल का फॉर्मेट चेंज नहीं होगा, वो सेम ही रहेगा। रूल आप कौन से भी, अ, ट्राई करो, आपको, अ, कुछ भी आप गोल्डन रूल करना चाहते हो गोल्डन रूल करो, मॉडर्न रूल करना चाहते हो तो मॉडर्न रूल करो, लेकिन जर्नल का फॉर्मेट सेम ही रहेगा। अगर आपने जर्नल का फॉर्मेट भी अभी तक नहीं देखा तो मैं आई बटन में उसका भी लिंक दे रहा हूँ, आप जर्नल का फॉर्मेट भी स्टडी कर लो एक बार, ठीक है। अब जर्नल में फॉर्मेट में हमारे पास जो अकाउंट दो निकल आए हैं, डेबिटेड अकाउंट और क्रेडिटेड अकाउंट, वहाँ पर हम इनको लिख देंगे, ठीक है। डेबिटेड अकाउंट कौन सा है हमारे पास? कैश अकाउंट। कैश को हम डेबिट कर देते हैं और capital account हमारा क्रेडिटेड है तो कैपिटल को हम क्रेडिट कर देते हैं। डेबिटेड अकाउंट के सामने डेबिट कॉलम में अमाउंट लिख देंगे। अमाउंट कितना है हमारे पास? फाइव लाख रुपीज, फाइव लाख लिख देंगे, ठीक है। क्रेडिटेड अकाउंट के सामने क्रेडिट कॉलम में फाइव लाख रुपीज लिख देंगे। ये हमारी ट्रांजैक्शन कंप्लीट होगी। छोटी सी नरेशन लिख सकते हैं आप, वो भी लिखनी जरूरी है। Being started business with cash, ठीक है, बिजनेस शुरू हो रहा है, ये हमारी जर्नल एंट्री रिकॉर्ड हो गई है। सेकेंड एग्जांपल लेते हैं हम, जहां पे दो रूल हम कवर करेंगे और एक एसेट्स तो पहले भी कर चुके हैं तो एसेट्स तो इसमें भी कवर होगा, और सेकेंड रूल हम कवर करेंगे लाइबिलिटीज, ठीक है। Example number two, purchase furniture for rupees ten thousand from Aman on credit. अब उधार पे हम क्या खरीद रहे हैं? फर्नीचर खरीद रहे हैं, ठीक है। अब स्टेप बाय स्टेप इसमें इसको सॉल्व करते हैं। पहले स्टेप में हम स्कैन करते हैं और अकाउंट फाइंड आउट करते हैं कि कौन सा अकाउंट है इसमें। एक तो फर्नीचर है क्योंकि फर्नीचर आ रहा है, और दूसरा है हमारे पास अमन अकाउंट जिससे हम उधार पे खरीद रहे हैं। अब सेकंड स्टेप करते हैं, what type of account these are. इन दोनों का अकाउंट कौन कौन सा है। फर्नीचर एसेट्स होता है और अमन क्या है, लाइबिलिटी अकाउंट है according to modern rules of accounting. अब थर्ड स्टेप देखते हैं। थर्ड स्टेप में हम रूल देखेंगे कौन सा अप्लाई होगा मॉडर्न रूल का। एसेट्स पर एसेट रूल्स अप्लाई होगा और लाइबिलिटीज पर लाइबिलिटीज रूल अप्लाई होगा। फोर्थ स्टेप में देख लेंगे अब इफेक्ट क्या पड़ रहा है ट्रांजैक्शन का इन अकाउंट्स पे। एसेट्स तो परचेज हो रहा है तो एसेट आ रहा है हमारे पास। लाइबिलिटी रूल के अकॉर्डिंग अमन का एक लोन अकाउंट क्रिएट हो रहा है। एक तरीके से हम अमन से पैसे उधार ले रहे हैं कि गुड्स उधार पे ले रहे हैं, तो अब फ्यूचर में उसको हम पेमेंट करेंगे। एक लोन क्रिएट हो रहा है, लाइबिलिटी क्रिएट हो रही है, ठीक है। और पांचवी कंडीशन में देखेंगे which condition of modern rules is applied. अब इन पे मॉडर्न रूल की कौन सी कंडीशन अप्लाई होगी। अगर परचेज हो रहा है तो इंक्रीज हो रहा है एसेट्स में, क्योंकि एसेट्स हमारे पास आ रहा है तो एसेट इंक्रीज हो रहा है, और लाइबिलिटी क्रिएट हो रही है तो मतलब लाइबिलिटी का भी इंक्रीज हो रहा है। लास्ट में आपके पास पता चल जाएगा कौन सा अकाउंट डेबिट और कौन सा अकाउंट क्रेडिट है, क्योंकि एसेट्स में जो इंक्रीज होता है उसको भी डेबिट करते हैं और लाइबिलिटी अकाउंट के रूल के अकॉर्डिंग इंक्रीज को हम क्रेडिट करते हैं। और डेबिटेड और क्रेडिटेड अकाउंट आपको अब पता चल गया है तो आप अब जर्नल एंट्री पोस्ट कर सकते हो।
Simple as it is format में हम जर्नल एंट्री पोस्ट कर देते हैं, जैसे पहले की थी। डेबिटेड अकाउंट की प्लेस पे हम लिख देंगे फर्नीचर अकाउंट और क्रेडिटेड अकाउंट की प्लेस पे हम लिख देंगे अमन अकाउंट। डेबिट कॉलम में टेन थाउजेंड और क्रेडिट कॉलम में भी टेन थाउजेंड, जितना भी अमाउंट था वो हमने लिख दिया। और नरेशन में लिख देंगे being furniture purchase for rupees ten thousand on credit from Aman. Next example करते हैं, example number three, salary pay to employee of rupees five thousand. इसमें expenses account इंक्लूड है और एसेट्स अकाउंट भी इंक्लूड है। इसमें पहला स्टेप करते हैं और स्कैन करते हैं और देखते हैं कौन सा कौन सा अकाउंट इफेक्ट हो रहा है। एक तो सैलरी है और दूसरा है कैश अकाउंट। सेकंड स्टेप करते हैं और टाइप देखते हैं अकाउंट की, इनकी टाइप कौन सी है। सैलरी क्या है हमारे लिए, एक्सपेंस है। मैंने आपको पहले भी बताया है बिजनेस के लिए सैलरी एक्सपेंस होता है, लेकिन अगर आप एज ए एम्प्लॉय काम करोगे तो आपके लिए वो इनकम है। बिजनेस तो पैसे आपको दे रहा है तो बिजनेस तो स्पेंडिंग कर रहा है ना, तो उसके लिए क्या हुआ, एक्सपेंस। ठीक है, कैश बिजनेस के लिए क्या होता है, एसेट्स। थर्ड स्टेप में देखते हैं कौन सा रूल अप्लाई होगा। एक्सपेंसेस पे एक्सपेंसेस रूल अप्लाई होता है और एसेट्स पे assets rule अप्लाई होता है। अब फोर्थ स्टेप में देखेंगे क्या इफेक्ट पड़ रहा है। सैलरी हम पे कर रहे हैं, ठीक है, और कैश में पेमेंट हो रही है, तो मॉडर्न रूल का क्या असर आएगा इस पे, कैसे इंप्लीमेंट हो गए। अब एक्सपेंसेस हमारा इंक्रीज हो रहा है क्योंकि हम खर्चा कर रहे हैं, एक्सपेंस पे कर रहे हैं और कैश पे कर रहे हैं, तो हमारा कैश क्या होगा, डिक्रीज हो रहा है, कैश जा रहा है ना हमसे, तो डिक्रीज हो जाएगा। स्टेप में देखते हैं हम कौन सा रूल अकाउंट डेबिट होगा, क्रेडिट होगा। और expenses account में जब एक्सपेंसेस इंक्रीज होते हैं तो उसे हम क्या करते हैं, डेबिट। और assets account में अगर एसेट डिक्रीज होते हैं तो उसे हम क्या करते हैं, क्रेडिट। अभी हमारे पास डेबिटेड अकाउंट और क्रेडिटेड अकाउंट आ गया है, तो हम अब जर्नल एंट्री डाल लेते हैं। फॉर्मेट एज it is copy कर लो जैसे फॉर्मेट था ही पहले, और डेबिटेड अकाउंट की जगह पे हम लिख देंगे सैलरी अकाउंट और क्रेडिटेड अकाउंट की जगह पे लिख देंगे हम to cash account. Debit column में फाइव थाउजेंड आ जाएगा और क्रेडिट कॉलम में भी फाइव थाउजेंड आ जाएगा। नरेशन आ जाएगी being salary paid to employ, ये आपकी जनरल एंट्री बन गई। अब फोर्थ एग्जांपल है हमारे पास sold goods worth rupees fifteen thousand. अब सोल्ड गुड्स, इसमें भी दो अकाउंट इन्वॉल्व होंगे, एक इनकम और एक एसेट्स। ठीक है, अब स्कैन करते हैं, इसमें भी पहला दो अकाउंट है, कौन कौन से हैं, एक तो सेल अकाउंट आ गया और दूसरा है कैश अकाउंट। अब सेकंड स्टेप में हम चेक करेंगे इसकी टाइप। सेल हमारे पास क्या होती है, इनकम, और कैश क्या होता है, एसेट्स। थर्ड स्टेप में देखेंगे अब कौन सा रूल अप्लाई हो रहा है इन अकाउंट्स पर। इनकम पर इनकम रूल अप्लाई होगा और एसेट्स पर एसेट रूल अप्लाई होगा। फोर्थ स्टेप में देखते हैं अब इसका क्या इफेक्ट हो रहा है। गुड्स सेल सोल्ड हो रही है और कैश रिसीव हो रहा है, गुड्स जा रही है और कैश आ रहा है। अब फिफ्थ स्टेप में देखते हैं मॉडर्न रूल की कौन सी कंडीशन लगती है इन पे। अगर गुड्स सोल्ड हो रही है तो हमें क्या हो रही है, इनकम हो रही है, इनकम हो रही है, इनकम हमारी इंक्रीज हो रही है, ठीक है, हमें इनकम हो रही है ना, जनरेट कर रहे हैं हम इनकम, तो उसे क्या कर रहे हैं, इनकम क्या होगी, इंक्रीज होगी। अब एसेट्स कैश भी आ रहा है क्योंकि इनकम हो रही है तो कैश हमारे पास आ रहा है, तो कैश भी क्या होगा, इंक्रीज, ठीक है। अब लास्ट स्टेप में हम देखेंगे कि कौन सा अकाउंट डेबिट हो गया और कौन सा अकाउंट क्रेडिट हो रहा है। अगर इनकम इंक्रीज हो रही है तो वो क्या होगी, credit. According to modern rules of accounting जब इनकम इंक्रीज होती है तो उसे हम करते हैं क्रेडिट, और जब एक्सपेंस इंक्रीज होता है उसे हम करते हैं डेबिट। ऐसे ही अगर एसेट्स इंक्रीज होता है तो उसे भी हम करते हैं डेबिट। और अब जब एसेट्स इंक्रीज हो रहा है तो उसे हम क्या करेंगे, डेबिट। अब हमारे पास डेबिटर और क्रेडिटर अकाउंट आ चुका है, सेल अकाउंट हमारा क्रेडिट हो रहा है और कैश अकाउंट हमारा डेबिट हो रहा है। तो इसे हम फॉर्मेट में ही एज इट इज़ लिख देंगे जैसे हमने पिछली तीन ट्रांजैक्शन की हुई हैं। डेबिट की प्लेस में हम लिख देंगे कैश अकाउंट और क्रेडिटर की प्लेस में हम लिख देंगे to sales account. Debit column में आ जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड और क्रेडिट कॉलम में आ जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड। नरेशन में लिख देंगे हम simple being goods sold for cash. ये हमारी जर्नल एंट्री फॉर्म होगी। हमारा एग्जाम्पल का क्वेश्चन जो भी ये जर्नल एंट्री कंप्लीट हो चुकी है और आपका ये लेक्चर भी कंप्लीट हो चुका है। आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ, कमेंट करें अगर कोई भी डाउट है आपको, हमारी टीम आपका डाउट क्लियर करने में पूरी हेल्प करेगी। और सब्सक्राइब करें चैनल को नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए। So thanks for watching, bye bye, सत श्री अकाल, good morning, good afternoon, good evening, good night, जब भी आप वीडियो को देख रहे हो।